आज के इस वीडियो में हम लोग मल्टीपल चॉइस टाइप क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं। ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन टाइप जो हमारा आज का वीडियो है, ये बेसिकली बेस्ड है introduction to object oriented programming concept इस चैप्टर पर। और ये चैप्टर मैं आपको बता देना चाहूँ कि हम पिछले पाँच वीडियोस में इस introduction to object oriented programming concept को देख लिया है। इनके पाँच वीडियोस अगर आपने नहीं देखे हैं तो मैं उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से आप इन पांचों वीडियो को देख सकते हो और फिर आप इस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को करने में कैपेबल हो जाओगे। तो इस क्विज में या इस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में टोटल 10 क्वेश्चंस हमारे पास रहेंगे और ये क्वेश्चंस आपके कॉन्सेप्ट बिल्डिंग में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्विज। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, an act of using essential features without including the background details is called. तो देखें, ये पहला सवाल हमारे स्क्रीन पे देख रहा है, लेकिन हम मैं आपको बता देना चाहूँ एक बात कि आपको हर एक क्वेश्चन के लिए चार ऑप्शंस मिलेंगे और एक पर्टिकुलर टाइम इंटरवल मिलेगा। आपको आपका जो आंसर है उसी टाइम इंटरवल में देना है। अगर आप उस टाइम इंटरवल के बाद उस आंसर को देते हो देन वो कंसिडर नहीं किया जाएगा। हालांकि एक ऑनलाइन क्विज तो है नहीं, इसलिए ऐसा टाइम लिमिट मेरे पास कुछ इसका रिकॉर्ड नहीं रहेगा, लेकिन आप खुद में इसे परख सकते हो। और मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अपना जो भी 10 क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद कितना नंबर आपको मिला, आउट ऑफ 10 कितना आपने सॉल्व किया, ये आप मुझे ज़रूर कमेंट में बताइएगा कि आपने आउट ऑफ 10 कितने क्वेश्चंस को सॉल्व किया है। ऑलराइट, तो देखें क्वेश्चन हमने एक बार और पढ़ लिया है, फिर से मैं आपके लिए दोबारा एक बार पढ़ देता हूँ कि an act of using essential features without including the background details is called. एक जावा में एक फीचर है, एक बेसिकली बोला जाए तो प्रिंसिपल है एक जावा का, जिसमें क्या होता है कि हम एसेंशियल फीचर्स को हाइड कर देते हैं और एसेंशियल फीचर्स को, माफ़ करिएगा, एसेंशियल फीचर्स को हम आपके सामने रखते हैं और उनके जो बैकग्राउंड डिटेल्स होता है उसे हम हाइड कर देते हैं। तो ऐसा एक फीचर हमारे पास प्रेजेंट है जावा में। तो उस फीचर का क्या नाम है वो आपको आप यहाँ पर चारों ऑप्शंस में से चूज़ करना है। तो मैं फ़िलहाल आपको एक टाइम दूंगा, उस टाइम में ही आपको आंसर करना है। अगर आप उस टाइम में आंसर कर पाएँ वेल एंड गुड, अगर नहीं कर पाएँ तो आपको मैं फिर इसका आंसर बता दूंगा। तो चलिए टाइम स्टार्ट करते हैं।
टाइम ऑफ हो चुका है। तो आप देख पा रहे हैं कि टाइम जो हमारा है वो हो गया है ख़त्म। लेकिन अगर आपने आंसर कर दिया है तो बहुत अच्छी बात है, बहुत बहुत बधाई आपको कि आपने पहला क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व कर लिया है और आपको इसके पीछे का जो कॉन्सेप्ट है वो भी ज़्यादा बेहतर समझ में आया है। तो मैं उन लोगों के लिए बता देना चाहूँ जो नहीं सॉल्व कर पाए हैं कि an act of using essential features without including the background details is called data abstraction. क्योंकि आपको पता है कि हम Data Abstraction में करते क्या हैं कि इसका डेफिनेशन ही यही है कि हम इसमें किसी भी प्रोग्राम का जो एसेंशियल फीचर्स है उसे हम यूजर्स के सामने रखते हैं और उसके पीछे का जो बैकग्राउंड में किया गया कोडिंग है उसे हम उनके सामने नहीं रखते। तो ये डेफिनेशन ही है Data Abstraction का। इसका वीडियो में बहुत अच्छे से एक्सप्लेनेशन है, आप वीडियो को देख सकते हैं। तो उम्मीद करूंगा कि मैक्सिमम बच्चों ने इसका आंसर टाइम इंटरवल के अंदर ही दिया होगा, लेकिन जिन्होंने नहीं दिया है उसके लिए मैंने आज इसको एक्सप्लेन कर दिया। तो चलिए अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि in an object oriented programming the importance is given to, मतलब Object Oriented Programming में किन चीज़ों पर इंपॉर्टेंस दिया जाता है? Data पे दिया जाता है कि फंक्शन पे दिया जाता है कि दोनों पे दिया जाता है या किसी में भी नहीं दिया जाता? ये आपका चार ऑप्शन है। यानी कि उप्स का जो हमारा कॉन्सेप्ट है उस उप्स के कॉन्सेप्ट में इंपॉर्टेंस किस पे दिया जाता है, मतलब कि उप में इंपॉर्टेंट फैक्टर कौन प्ले करता है, इंपॉर्टेंट रोल कौन प्ले करता है। तो आपके पास चार ऑप्शंस हैं। आप टाइम मैं स्टार्ट कर रहा हूं, इस टाइम के भीतर आप कोशिश करिए आंसर को देने का। टाइम हो चुका है ख़त्म और जिन बच्चों ने इन 10 सेकंड के भीतर आंसर्स दे दिए हैं उनको बहुत बहुत बधाई, कॉन्ग्रेचुलेशन टू ऑल। लेकिन जिन्होंने नहीं सका इस सवाल को सॉल्व करना उनके लिए मैं इस सवाल को सॉल्व कर देता हूं। तो देखें, in an object oriented programming the importance is given to, basically देखिए POP का जो हमारा कॉन्सेप्ट था, POP में हम सारा फोकस हम किस पे करते थे? POP में हम सारा फोकस करते थे उसके फंक्शन के ऊपर, उसके फंक्शन के ऊपर।
आपको याद होगा अगर आपने पिछला वीडियो देखा था तो उसमें आपको इस चीज़ों के बारे में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। तो सारा फोकस हम POP में करते थे उनके Functions के ऊपर, उनके Data पे उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दिया जाता था। इसीलिए POP यानी कि प्रोसीजरल Oriented Programming में Data सिक्योर नहीं हुआ करता था। यही उसके डिमेरिट्स में से एक था, जिसकी वजह से ऊप का जो कॉन्सेप्ट है उसे इंट्रोड्यूस कराया गया, क्योंकि ऊप में Data के ऊपर सारा इंपॉर्टेंस रहता था, ऊप में सारा फोकस Data के ऊपर रहता है। यानी कि हमारा आंसर वन जो है, ऑप्शन वन, ये हमारा सही है कि in Object Oriented Programming the importance is given to the data. ठीक है, उम्मीद करूंगा आपको ये वीडियो मज़ा आ रहा होगा, आपको ये सवाल सॉल्व करने में काफ़ी खुशी हो रही होगी। तो बढ़ जाते हैं अपने नेक्स्ट सवाल की ओर। Wrapping ऑफ Data, यहाँ ओ लिखा गया है, यहाँ पर Wrapping ऑफ होगा, ऑफ ऐप छूट गया है। Wrapping of data and function together as a single unit is called. Wrapping of data and functions together as a single unit is called. Data और Functions को एक साथ बाइंड करना, ये जो फंक्शन है, ये जो प्रॉपर्टी होता है कि जिसमें हम Data और फंक्शन को एक साथ बाइंड कर देते हैं, रैप कर देते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? Data Abstraction कहा जाता है उसे, या Polymorphism कहा जाता है उसे, या Inheritance कहा जाता है, या Encapsulation कहा जाता है। ये चार ऑप्शन आपके पास हैं, आप सोचिए और 10 सेकंड के भीतर इसका आंसर करिए। तो आपका टाइम शुरू होता है अब। टाइम हो चुका है ख़त्म, और जिन बच्चों ने इसका सही सही जवाब दिया है उन्हें बहुत बहुत बधाई। लेकिन जिन्होंने नहीं सका इसे सॉल्व करने, मैं उसके लिए इसका आंसर बता देता हूँ। देखें, किसी भी Data और फंक्शन को एक ही, एक ही, एक ही ग्रुप में बाइंड कर देना, जिसमें Data भी रहेगा और साथ ही साथ उसका फंक्शन भी रहेगा, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं Data Encapsulation. क्या कहते हैं उसे हम लोग? जिसमें Data और फंक्शन एक साथ बाइंड रहते हैं उसे हम लोग कहते हैं Encapsulation. उसे हम लोग कहते हैं Encapsulation. ऑलराइट, तो उम्मीद करूंगा कि ये आपको समझ में आ रहा होगा। अगर आपको थोड़ा बहुत भी कंफ्यूजन है तो आप पिछले वाले वीडियो में, यानी कि जो वीडियोज़ अब तक पाँच इनके ऊपर बन चुके हैं, उन्हें आप ज़रूर देखें। उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं अपना फोर्थ नंबर सवाल को पढ़ना। तो हमारा फोर्थ नंबर सवाल है, It has a unique identity which contains some characteristics and behavior. तो नीचे में दो हमारे पास ऑप्शन है, Class एंड Object. इनमें से किसके पास वो यूनिक आइडेंटिटी होता है जिसमें हम, जिसके पास सम कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं और बिहेवियर होते हैं? Class के पास होता है या Object के पास होता है? Class के पास अपना कैरेक्टरिस्टिक्स होता है एंड बिहेवियर होता है, या Object के पास कुछ यूनिक कैरेक्टरिस्टिक्स और बिहेवियर होते हैं? तो चलिए शुरू करते हैं अपना टाइम को स्टार्ट। ओ, टाइम हो चुका है ख़त्म। जिन बच्चों ने इसका सही सही आंसर किया है उनके लिए बहुत बहुत बधाई। लेकिन जिन बच्चों से यह सवाल सॉल्व नहीं हुआ है मैं उन्हें इसका सॉल्यूशंस बता देता हूँ। देखें, हमारे पास जितने भी Object होते हैं उनका एक यूनिक आइडेंटिटी होता है, यानी कि कहो कि उनका जो, आ, आ, उनका जो आइडेंटिटी होता है वो काफ़ी अलग होता है, काफ़ी यूनिक होता है, और जिनमें कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं और बिहेवियर को शो करता है। यानी कि Object इसका राइट आंसर है कि Object में कैरेक्टरिस्टिक्स और बिहेवियर दोनों को शो करता है ये। ठीक है, चलिए अब बढ़ जाते हैं अपने नेक्स्ट सवाल की ओर। सो, हमारा पाँच नंबर सवाल, पांचवा सवाल हमारे पास स्क्रीन पर दिख रहा है आप सबको कि the process by which a class acquires the properties from another class is known as. वो प्रोसेस जिसमें एक Class दूसरे Class के प्रॉपर्टीज को एक्वायर करता है उसे हम क्या कहते हैं? ये काफ़ी आसान सवाल है और अगर किसी ने थोड़ा बहुत भी वीडियोस को देखा होगा तो आप याद कर सकते हो अच्छे से। और ये का बायोलॉजी से मिलता जुलता एक टर्म है, तो उम्मीद करूंगा मेरा ये क्लू आपको काफ़ी मदद करेगा। तो क्वेश्चन मैं दोबारा रिपीट करता हूं कि वो प्रोसेस जिनमें एक Class दूसरे Class के प्रॉपर्टीज़ को एक्वायर करता है उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? आपके पास चार ऑप्शन है, data abstraction, polymorphism, encapsulation and inheritance. आपका समय शुरू होता है अब। टाइम हो चुका है ख़त्म और जिन बच्चों ने इसका सही सही आंसर किया है उन बच्चों को बहुत बहुत बधाई। लेकिन जिन बच्चों ने इसका सॉल्यूशन नहीं दे पाए, इसका आंसर नहीं कर पाए हैं, मैं उन्हें बता दूं कि उस प्रोसेस को हम कहते हैं Inheritance. बिल्कुल, जिन बच्चों ने सही आंसर किया है उन्हें लग रहा होगा कि बिल्कुल उनका कॉन्सेप्ट बिल्डअप हो रहा है कि वो प्रोसेस जिसमें किसी एक class के द्वारा दूसरे class के प्रॉपर्टी को एक्वायर किया जाता है उसे हम Inheritance कहते हैं। मैंने आपको बताया भी था कि ये एक बायोलॉजी का टर्म है और इनहेरिडिटी आपने बायोलॉजी में भी पढ़ा होगा, ठीक है। तो बिल्कुल बढ़ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सिक्स नंबर सवाल आपके स्क्रीन पर यह रहा। In POP the global data is loosely attached to the what? Procedure oriented programming में global data किसके साथ लूजली अटैच्ड रहता है? फंक्शन के साथ या Object के साथ या दोनों के साथ या किसी के साथ भी नहीं। ये आपका चार ऑप्शन है कि in POP the global data is loosely attached to the function, object, both A and B and none of the above. तो ये चारों में से कौन सा सवाल, कौन सा आंसर, माफ करिएगा, कौन सा आंसर सही है ये आपको बताना है। तो इसके लिए आपका टाइम शुरू होता है अब। तो आपका वक्त हो गया ख़त्म और आपको थोड़ा बहुत भी अगर गेस कर पाए हो तो उन बच्चों ने 10 सेकंड के भीतर आंसर जरूर किया होगा और उन बच्चों को बहुत बहुत बधाई। आप अगर सारे क्वेश्चंस का आंसर कर रहे हो तो आप अपना कॉन्सेप्ट को बहुत ज़्यादा ही अच्छे से बिल्डअप कर रहे हो। तो जिन बच्चों ने ये आंसर नहीं कर पाए मैं उन्हें बता दूं कि प्रोसीड्योर Oriented Programming Language में global data loosely attached रहता है उसके फंक्शन के साथ, अटैच्ड टू द फंक्शन, ठीक है, क्योंकि प्रोसीड्योर Oriented Programming Concept में Object का मेंशन ही नहीं रहता, Object का उल्लेख नहीं रहता है। प्रोसीड्योर Oriented Programming Concept में सारा एम्फेसाइज जो होता है उसके Functions पे रहता है, उसके Data पे, यानी कि हम अगर बात करें Object पे तो नहीं रहता, ठीक है। तो अगर थोड़ा बहुत आपने गेस कर पाया होगा, क्लू देखा होगा कि प्रोसीड्योर ओरिएंटेड में Functions ही हीरो होता है कह सकते हैं, तो आप आंसर जरूर कर पाए होगे। तो ठीक है, बढ़ जाते हैं अपने सातवां नंबर सवाल की ओर और, और सेवेंथ नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यह रहा। Example of Object Oriented Programming Language is.
Object Oriented Programming Language का एग्जाम्पल इन चारों में से कौन सा है? अब इससे आसान सवाल मुझे नहीं लगता है कि कोई और हो सकता है आपके लिए। Object Oriented Programming Language में एग्जाम्पल्स अगर आपसे पूछा जाए तो इनमें से कौन सा example Object Oriented Programming Language का है? तो समय शुरू करते हैं और आपका समय शुरू होता है अब। और आपका टाइम जो है वो ख़त्म हो चुका है। जिन बच्चों ने आंसर किया है उनको बहुत बहुत बधाई, और जिन्होंने आंसर नहीं कर पाया उन्हें मायूस होने की जो कोई ज़रूरत नहीं है। आप वीडियोस को दोबारा देखें, अपने कॉन्सेप्ट को बिल्डअप करें और दोबारा से इस क्विज़ को अटेंड करें। अब मैं, मुझे लगता है कि आप उसके बाद इस क्विज़ को पूरा पूरा कर पाओगे, अच्छे से सारे आंसर्स को दे पाओगे। तो मैं बता दूं आपको कि Object Oriented Programming Language का जो एग्जाम्पल है वो है C plus plus. It is the example of Object Oriented Programming Language. Alright, तो बढ़ जाते हैं अपने आठवां नंबर सवाल की ओर, एट्थ क्वेश्चन। तो आठवां नंबर सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा। The complete problem is decomposed into a number of entities called, या number of a number, a number दो बार आ गया है तो मैं एक बार काट देता हूं इसे। तो the complete problem is decomposed, problem यानी कि प्रोग्राम जो आप लिख रहे हो, the complete problem या program is decomposed into a numbe of entities called. The complete problem is decomposed into a number of entities. तो इसमें हम एक चीज़ आपको मेंशन करना भूल गए हैं, ये छूट गया है एक्चुअली कि POP में या उप में। तो मैं यहाँ लिख दूं कि यहाँ ये सवाल उप का है, यानी कि उप Object Oriented Programming Concept में जो कंप्लीट प्रोग्राम होता है वो छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ दिए जाते हैं, बांट दिए जाते हैं, और उन छोटे-छोटे एंटिटीज़ को हम क्या कहते हैं? Object, फंक्शन, डेटा या मेथड क्या कहते हैं? तो इसके लिए आपका समय शुरू होता है अब, और आपका समय होता है ख़त्म। तो जिन बच्चों ने इसका आंसर दिया है उसे बहुत बहुत मुबारक, बहुत बहुत बधाई मेरी तरफ से। और आप ज़रूर अपना कि, कितना क्वेश्चन सॉल्व किया आपने इस वीडियो के आखिर में। इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद आप अपना आ, कितना रैंक आपने रखा, यानी कि आउट ऑफ टेन क्वेश्चन आपने कितना सॉल्व किया, ये कमेंट में ज़रूर बताएं। ठीक है, तो इसका आंसर मैं बता देना चाहूँ उन बच्चों के लिए जिन्होंने इसका आंसर नहीं कर पाए हैं या गलत आंसर किए हैं। तो ओप कॉन्सेप्ट में पूरे एक बड़े से प्रोग्राम को या प्रॉब्लम को तोड़ा जाता है छोटे-छोटे टुकड़ों में, जिसे हम कहते हैं Object. और यही अगर हम POP में पूछते हैं कि प्रोसीड्यूर Oriented Programming Concept में एक पूरे प्रोग्राम को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ा जाता है, जिस टुकड़ों को, जिन एंटिटीज को हम क्या कहते हैं, तो वहां आपका होता वो फंक्शन। ठीक है, तो यहां पर Object ओरिएंटेड है, इसलिए आपका आंसर होना चाहिए ऑब्जेक्ट्स। तो अब हमारा नाइन्थ नंबर सवाल, आखिरी दो सवाल बचा हुआ है हमारे आज के इस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन राउंड का। ये और अब मैं आपको बता देना चाहूँ, ये क्विज नंबर वन है। आने वाले टाइम में क्विज नंबर टू भी आएगा। बेसिकली ये जो आपका क्विज नंबर वन है, ये लेसन वन के यूनिट वन पर बेस्ड है, Introduction to Object Oriented Programming Concept पे बेस्ड है। लेसन वन का ही यूनिट टू भी हमारा है, उस पर भी क्विज आएगा, क्विज टू। तो फिलहाल मैं आगे बढ़ जाता हूँ। क्वेश्चन नंबर नाइन आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे या आपके मोबाइल स्क्रीन पे ये रहा। It is the form of computer language in which instructions are coded in terms of binary digits, zeros and ones. ये आपका एक कंप्यूटर लैंग्वेज का ही फॉर्म है जिनमें इंस्ट्रक्शंस को दिया जाता है बाइनरी डिजिट्स के टर्म में। नीचे लिखे हुए कुछ लैंग्वेज हैं, इनमें से कौन सा लैंग्वेज ऐसा है जिसमें इंस्ट्रक्शंस को दिया जाता है बाइनरी डिजिट के फॉर्म में, जीरोस या वंस के फॉर्म में। मशीन लैंग्वेज है, असेंबली लेवल लैंग्वेज है, हाई लेवल लैंग्वेज है और लो लेवल लैंग्वेज है। ठीक है, तो आपका समय शुरू होता है अब। आपका समय हो जाता है ख़त्म। जिन बच्चों ने इसका आंसर दिया है बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत मुबारक हो आपको। और जिन बच्चों ने इसका आंसर नहीं कर पाया या गलत आंसर हुआ है उनसे, मैं उन्हें कहूँगा आप चिंता ना करें, मैं आपको उसका सही आंसर बता रहा हूँ। और अगर आपको लगता है कि आपका कॉन्सेप्ट को बिल्डअप और करना बहुत बाकी है तो आप वीडियोस को दोबारा देखें एक बार।
तो देखें, बेसिकली कंप्यूटर लैंग्वेज में ए, आप हमारे पास एक ही ऐसा लैंग्वेज है जो आ, किसी भी इंस्ट्रक्शन को जीरोज और वन के फॉर्म में ही देता है, यानी कि बाइनरी डिजिट के फॉर्म में देता है, और आप सबको मालूम है वो है machine level language. Machine level language ही वो लैंग्वेज है जिसमें इंस्ट्रक्शंस को दिया जाता है जीरोज एंड वंस के फॉर्म में, दैट मीन्स बाइनरी डिजिट्स के फॉर्म में दिया जाता है। राइट, तो जिन्होंने आंसर किया होगा उनके चेहरे पे मुस्कान आई होगी कि आप सही आंसर कर पा रहे हो। बिल्कुल, ये कॉन्फिडेंस आना बहुत ज़रूरी है और इसी के चलते मैं आपके सामने इस क्वेश्चंस का एक सेट लेके आया हूँ। मैं टाइम टू टाइम आपके पास क्वेश्चंस का सेट लेके आता रहूँगा ताकि आपका जो कॉन्सेप्ट है वो ज़्यादा अच्छे से बिल्डअप हो सके। तो चलिए, आज के इस राउंड का आखिरी सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा। It converts the whole source program into the object program at once. नीचे में हमारे पास दो ऐसे सॉफ्टवेयर हैं जो किसी भी प्रोग्राम को एक ही बार में पूरे प्रोग्राम को, यानी कि पूरे सोर्स प्रोग्राम को या सोर्स कोड को एक ही टाइम में कन्वर्ट कर देते हैं किसमें, Object प्रोग्राम या Object कोड में। तो वो कौन है जो, वो कौन सा सॉफ्टवेयर है जो एक ही बार में पूरे प्रोग्राम को कन्वर्ट करता है Object प्रोग्राम में? तो इसको सॉल्व करने के लिए आपका समय शुरू होता है अब। आपका समय होता है ख़त्म। और आखिरी सवाल भी जिस बच्चों ने दे दिया है उन्हें तो आज बहुत खुशी हो रही होगी और मेरे तरफ से उन्हें बहुत बहुत बधाई। और आ, मैं कहूँगा कि आप अगर सारे क्वेश्चंस का सॉल्यूशंस बनाने में कैपेबल हो गए हो आज, तो मैं कहूँगा आपका यूनिट वन बहुत ही अच्छे से क्लियर हो चुका है, क्योंकि वो वो क्वेश्चंस हैं जो काफ़ी इम्पॉर्टेंट हैं आपके लिए। आपको एक एक बारीक बारीक चीज़ों से रूबरू करवाएगा। एनीवेज, जिन बच्चों ने इसका आंसर नहीं दे पाए हैं उन्हें मैं इसका आंसर बता दूं कि वो सॉफ्टवेयर जो एक ही टाइम में पूरे प्रोग्राम को कन्वर्ट करता है उसके सोर्स प्रोग्राम से उसके Object प्रोग्राम में, वो कंपाइलर है। कंपाइलर ही वो सॉफ्टवेयर है जो एक ही बार में पूरे सोर्स प्रोग्राम को कन्वर्ट करता है उसके Object प्रोग्राम में। और इंटरप्रेटर जो होता है वो एक एक लाइन को कन्वर्ट करता है उसके Object प्रोग्राम में। कंपाइलर पूरे प्रोग्राम को कन्वर्ट करता है एक ही बार में, और इंटरप्रेटर जो होता है ये लाइन बाय लाइन करता है, ये लाइन बाय लाइन करता है। ठीक है, ये बात को याद रखिएगा हमेशा, ये लाइन बाय लाइन करता है।
ठीक है, तो इसका सही आंसर होगा कंपाइलर। अगर किसी ने इंटरप्रेटर दिया होगा आंसर तो उनका आंसर रॉन्ग है, क्योंकि यहाँ पर हमने कहा है कि होल सोर्स प्रोग्राम यानी कि पूरे प्रोग्राम को एक ही बार में कन्वर्ट करता है। तो ये हमारा आज का मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का राउंड था। मैं उम्मीद करूंगा आपको ये सेशन काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा होगा, आप अपने कंसेप्ट को बिल्डअप कर पाने में कैपेबल हुए होंगे। अगर आप, अ, इस, अ, वीडियो को काफ़ी पसंद किए हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो बिल्कुल आपको देख के लग ही रहा होगा कि आपको बहुत सारी चीज़ें मिलने वाली हैं इस चैनल से। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। और अगर आप पहले से हमारे इस फैमिली के मेंबर हो, आप इस चैनल के सदस्य हो, तो आपसे तो डेफिनेट सी बात है कि अगले वीडियो में आपसे मुलाकात ज़रूर होगी। तो तब तक के लिए take care and good bye.